नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ पूनम। स्वागत है मेरे चैनल में। आज आपके साथ टिप का पिटारा लेके आ गई हूँ। सारी टिप बहुत यूनिक है, बहुत यूज़फुल है। आप अगर इसका इस्तेमाल करेंगे ना, सच में आप खुश हो जाएँगे। तो बिना देर करे हुए चलिए फटाफट से आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, अपने शहर या गाँव का नाम ज़रूर मेंशन करें, जिससे कि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और आज का thank you जाता है निर्मला जी को सतना से, गुरप्रीत कौर रूबी जी को कानपुर से, संतोष सोनी जी को कोलकाता से, सुबोध जी को हाथरस से, सुरेश जी को दिल्ली से, हनी पीके जी को ऋषिकेश से, वीना उपाध्याय जी को कुल्लू से। तो आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगी और आज की पहली टिप स्टार्ट करूँगी। हमारी पहली टिप बहुत ही खास है और ये हम सबको काम में आने वाली है। देखिए, कई बार क्या होता है, हम लोग रात में अच्छे खासे सोते हैं और सुबह देखते हैं कि हमारे फेस में इस तरह का पिंपल आ गया। अभी आसानी से जाता नहीं है और पिंपल किसी को भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो आज आपको छोटी सी टिप बताऊंगी, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो पिंपल इंस्टेंट ख़त्म हो जाता है। ज़्यादातर आप इसको रात में यूज़ करें, जब आप सोए ना तो इस टिप का इस्तेमाल करें। तो पिंपल को चुटकियों में गायब करने के लिए हम लेंगे विक्स। हम सबके घर में विक्स की डब्बी रहती है, अलग-अलग तरह से हम इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आपको पता है क्या कि अगर हम इसको पिंपल में लगाते हैं तो केवल 10 से 12 घंटे के अंदर पिंपल सही हो जाता है। आप जब रात में सोने जाएं तो इस विक्स को अपने पिंपल वाली जगह में लगा लें। जब आप सुबह उठेंगे, हाथ मुंह धोएंगे तो आप देखेंगे कि अगर पिंपल सूज रहा था, बड़ा हो रहा था, वो कम होने लग जाएगा। वो जो लालिमा थी वो ख़त्म हो जाएगी और आपको बहुत राहत मिलेगी। कई बार ऐसा होता है कि अचानक से पिंपल आ गया, हमें कहीं जाना है, हम इसको कैसे ठीक करें समझ ही नहीं आता। तो ये बढ़िया सा तरीका है, आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करें। ये बहुत ही अमेजिंग टिप है। तो होप करती हूँ ये टिप आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी हो। अब देख लेते हैं एक और कमाल की टिप। ये टिप है इरेजर को लेके। देखिए, हम सब के घर में बच्चे छोटे-छोटे होते हैं और स्कूल जब जाते हैं तो हम इरेजर तो देते हैं अच्छी खासी वाइट कलर की, लेकिन जैसे ही वो स्कूल से आते हैं तो इरेजर पूरी ब्लैक हो जाती है। जब इरेजर नई होती है ना तब तो बड़ी सुंदर लगती है, लेकिन बच्चे इतना गंदा कर देते हैं कि इसका कलर ही चेंज हो जाता है। उस टाइम पे अगर आपको भी समझ में नहीं आ रहा कि इसको कैसे साफ़ करना है तो आज आपकी पूनम आपके साथ एक बढ़िया सा इरेजर साफ़ करने का तरीका शेयर करेगी। अगर आप इसको अपनाते हैं तो इरेजर वापस नई जैसी हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको लेना है सरसों का तेल। मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं तो इरेजर कम गंदा करते हैं। अगर आपके घर में बच्चे छोटे हैं तो इरेजर कितनी भी गंदी हो, इस तरीके से आप इरेजर को वापस नया जैसा चमका सकते हैं। तो बस तेल की कुछ ड्रॉप हमको इस तरह इरेजर में डालना है और हाथों की हेल्प से अच्छे से मसल देना है। ये देखिए, अब आप देखेंगे कि इरेजर में जितनी भी गंदगी जमी हुई है वो धीरे धीरे करके छूटने लग जाएगी। आप देख सकते हैं ये इरेजर इतनी गंदी नहीं थी, लेकिन फिर भी जितनी गंदगी थी तुरंत निकल गई। तो बस आपको इस तरह केवल कुछ सेकंड के लिए मसलना है और बस किसी साफ कपड़े से या फिर किसी भी टिश्यू पेपर से इरेजर को इस तरह से पोंछ देना है। आप देखेंगे कि आपको इरेजर एकदम नई जैसी मिलेगी, लगेगा ही नहीं कि कहीं से गंदी हुई थी। तो अगर आपके घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं, इरेजर गंदी कर देते हैं, तो आज के बाद आप बिल्कुल भी ना परेशान हो, घर में इरेजर को इस तरह से साफ करके बच्चों को वापस दे दें। तो थी ना बहुत ही कमाल की टिप, होप करती हूँ बहुत ज़्यादा पसंद आई हो और अच्छे से समझ में भी आई हो। अब देख लेते हैं एक बहुत अमेजिंग सी टिप, और इसका भी इस्तेमाल हम सब करते हैं और इसकी ज़रूरत हम सबको पड़ती है। आजकल क्या हो गया है, हर घर में किसी न किसी को नंबर का चश्मा लगा है, और अगर नंबर का चश्मा नहीं है तो हम लोग फैशन में धूप का चश्मा लाते हैं, कहीं आने जाने में लगाते हैं। अब देखिए, हम चश्मा तो ले आए, नंबर का हो या फिर फैशन वाला हो, लेकिन इसके जो ग्लास होते हैं ना, ये क्लीन करना थोड़ा मुश्किल होता है। जब हम शॉप से चश्मा लाते हैं तो उसके साथ एक फैब्रिक मिलता है, उसी से हम इस चश्मे को क्लीन करते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, चश्मे अच्छे से क्लीन नहीं हो पाते हैं या फिर फैब्रिक थोड़ा कम अच्छा होता है, जिससे कि चश्मे में क्लियरिटी अच्छी नहीं आती है। तो आज आपको एक बढ़िया सी टिप बताऊंगी कि आप घर में ही इन सारे चश्मों को क्लीन कर सकते हैं, वो भी केवल एक टिश्यू पेपर से। यकीन मानिए, बहुत सुंदर सुंदर फैब्रिक भी फेल हो जाएंगे, बड़े महंगे महंगे कपड़े भी फेल हो जाएंगे इस सिंपल से टिश्यू पेपर के आगे। जब भी आप अपने चश्मे को क्लीन करें ना, हमेशा टिश्यू पेपर से ही क्लीन करें। अगर आप इस तरह से इस ग्लास को क्लीन करेंगे तो कभी भी इसमें स्क्रैच नहीं आते और बहुत साफ होता है, बहुत साफ। आप एक बार इस तरह से क्लीन करके ज़रूर देखिएगा। तो बस अगर घर में छोटा सा टिश्यू पेपर है तो अपने पर्स में डालिए और घर हो या बाहर अपने चश्मे को बड़े आसानी से क्लीन करिए। तो थी ना बहुत अमेजिंग सी एकदम फ्री की टिप। होप करती हूँ ये टिप भी बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। अब देख लेते हैं आज की सबसे खास टिप। इसका आप ज़रूर इस्तेमाल करें, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और जब भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं ना, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए, हम सबके घर में इस तरह की सीज़र होती है। कभी-कभी तो बच्चे आर्ट एंड क्राफ्ट करते हैं तो उसके लिए सीज़र चाहिए, घर में हम कोई कपड़ा कट करते हैं उसके लिए सीज़र चाहिए, या फिर किचन में रहती है। तो आज मैं आपको किचन के ही सीज़र से कुछ करके दिखाऊंगी। जब लोग हम लगातार इससे कटिंग करते हैं ना, तो इसकी धार भी ख़राब होती है, साथ ही साथ इसकी साइन भी चली जाती है। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, ना ही बाहर धार लगवाने जाना है, ना ही घर में किसी चीज़ सीजर को घिसना है। आपको लेना है वाइट कलर का टूथपेस्ट और इस तरह से सीजर में केवल कुछ बूंद लगा देना है। जितना हम ब्रश में लगाते हैं ना, उससे भी चौथाई, और बस हाथों की हेल्प से इस तरह से अच्छे से रगड़ना है। आप ध्यान रखें, अगर सीजर बहुत शार्प है तो हाथ से बचाते हुए इसको रगड़ें या फिर किसी ब्रश वगैरह से साफ कर सकते हैं।
अब आप देखेंगे जैसे आपने थोड़ी देर मसाज करी ना, करीब एक मिनट, तो ये सीजर में एक साइन आ जाएगी, सीजर चमकने लग जाएगी और ये जो धार होती है ना, ये भी बहुत तेज़ हो जाती है। आप महीने में एक बार इस टिप को ज़रूर आजमाएं, जिससे क्या होगा, सीजर की चमक बरकरार रहेगी और धार नहीं ख़राब होगी और आपको कहीं बाहर धार लगवाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो आप केवल महीने में एक बार इस टिप को आजमा लें और आप देख सकते हैं, मैं आपको पहले सीजर दिखा रही थी और अब दिखा रही हूँ, दोनों के साइन में ज़मीन आसमान का अंतर आपको खुद दिख रहा होगा। तो आपको आज की पूरी टिप कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज का वीडियो यहीं एंड करूंगी, आपसे फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी और बहुत सारी kitchen tips के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें। Take care and bye bye.